दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप LinkedIn पे Lead Generation Ads चला सकते हैं और एड्स चला के कस्टमर्स लेके आ सकते हैं अपने बिजनेस के लिए, अपने सर्विस के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं पूरा आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूं। तो अगर आप सबको भी जानना है कि किस तरीके से LinkedIn पे Lead Generation Ads चलाया जाता है तो आप इस वीडियो को कंप्लीटली लास्ट तक देख सकते हैं। और दोस्तों आशा यही करूंगा कि आप सब इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखेंगे, क्योंकि अधूरा ज्ञान आप सभी को भी पता है बहुत ज़्यादा घातक होता है। आपको सारा प्रोसेस समझ में नहीं आएगा, फिर आपको रिजल्ट्स नहीं आएंगे तो आप बोलेंगे कि हमने हमें रिजल्ट्स नहीं आ रहे और ये क्या प्रोसेस बताया। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में मैं थोड़ा सा Lead Generation Ad चलाऊंगा। एक मैंने लैंडिंग पेज बनाया है जो कि वेबसाइट डेवलपमेंट के लिए हमें लीड जनरेट करनी है LinkedIn से, तो किस तरीके से हम करेंगे। एक लैंडिंग पेज पे आपको लोगों को लेके आना पड़ता है, तो ये लैंडिंग पेज हमने बनाया है और यहाँ पे हमने अपना कॉलिंग वॉलिंग नंबर दे रखा है। बट इस नंबर पे अगर कोई कॉल करोगे आप सब वीडियो देखने के बाद तो ये नंबर पे कॉल उठती नहीं है। बट इस नंबर पे अगर आप सब व्हाट्सएप करते हैं आपकी क्वेरी के साथ तो ये नंबर पे आप सब मुझे व्हाट्सएप व्हाट्सएप कर सकते हैं with your issues, with your queries. ठीक है, जब मुझे टाइम लगेगा तो मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों ये हमने एक छोटा सा पेज बनाया है, आप देख सकते हैं, मतलब ठीक लग रहा है, क्यूट लग रहा है ज़्यादा। इसमें हमने आ, किस सिर्फ डिज़ाइन और डेवलपमेंट के लिए और मार्केटिंग के लिए रिक्वेस्ट अ कोड पे क्लिक करेगा वो बंदा सीधे हमारे व्हाट्सएप पे जाएगा। यहाँ पे हमने मैप डाल दिया है और यहाँ पे Contact Us की थोड़ी बहुत डिटेल है। तो बस ये हमारा पेज बन गया। ये मैंने बनाया है थ्राइव आर्किटेक्ट से, आप सब फ्री में भी बना सकते हो एलिमेंटर से। एलिमेंटर का जो फ्री वाला प्लगइन होता है उससे भी आप एक बेसिक लैंडिंग पेज अपने ब्लॉग पे ही सर्विस वाला पेज बना सकते हो। जैसे हमने tryootech dot com slash services करके बनाया है, तो इस तरीके से आप उसको बना सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं, मेरा नाम Amit Mishra है और मैं अपने चैनल पर इसी तरीके की वीडियोस बनाता हूं। आप जाके और सभी वीडियोस को भी चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट दे रखी है, उसको भी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और अगर आप सब चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, नीचे जो रेड कलर का बटन है उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर में जो वीडियोस बनाऊं उनके नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल पाए। तो चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं कैसे आप लीड जनरेशन कर सकते हैं। लेकिन वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि जब आप वीडियो लाइक करते हैं तो वही मेरा एक मोटिवेशन है और, और अच्छी वीडियोस बनाने का मन करता है। तो इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। ठीक है मेरे दोस्त, आज मैंने घड़ी नहीं पहनी है, चलिए वो मैटर नहीं करता है। आपको सबसे पहले अगर Lead Generation Ad चलानी है तो आपको जाना है linkedin dot com पे। बाकी अगर आप चाहें तो गूगल में सीधे सर्च कर सकते हैं LinkedIn एडवर्टाइज। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे जब LinkedIn पे होम पेज पे हैं तो यहाँ पे एडवर्टाइज का ऑप्शन आपको मिला हुआ है। अब आप सब में से कुछ लोग पूछते होंगे कि अमित भाई क्या हम इन ad campaign को अपने फ़ोन से रन कर सकते हैं? भाई बिल्कुल रन कर सकते हो डेस्कटॉप मोड में क्रोम को ओपन करके, लेकिन वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। मतलब कि आपको ढंग से आप कैंपेन सेट नहीं कर पाओगे, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं।
बट यहाँ पे अगर आप डेस्कटॉप पे करते हैं तो ईजिली हो जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपको ऐड चलाना है तो आपके पास एक कंपनी का पेज होना चाहिए। जैसे अभी मेरे पास पहले वेबोनेक्स डिजिटल मीडिया था, अब इसको मैंने चेंज कर दिया बिज ग्रो मीडिया। इसकी वेबसाइट डेवलपमेंट में है, मतलब अंडर कंस्ट्रक्शन में है। बिज ग्रो मीडिया नाम से मैंने इसको कर दिया है ताकि इन फ्यूचर जो हमें क्लाइंट्स आएंगे या फिर जिनकी सर्विसेज देनी है हम इसी बैनर के अंडर देंगे। ठीक है, तो ये हमारी कंपनी का अकाउंट है। तो अगर आपको कंपनी का पेज कैसे बनाना है, जैसे आप फेसबुक के पेज बनाते हो वैसे ही कंपनी का पेज आप बना सकते हो। आप गूगल में जाके सर्च कर दीजिए LinkedIn कंपनी पेज, आपको मिल जाएगा और आप पेज बना सकते हो। जैसे मैं आपको दिखा दूँ, ये मेरी प्रोफाइल है। आप सब LinkedIn पे आप सब देखते होंगे तो ये मेरी प्रोफाइल है। और अगर आप सब मुझे LinkedIn पे फॉलो नहीं करते हो तो आप सब फॉलो वॉलो कर सकते हो और डिस्क्रिप्शन में सभी लिंक विंक मिल जाती है। तो यहाँ पे अब आप देखो, ये तो मेरा प्रोफाइल पेज है, लेकिन आपको अपने जो कंपनी पेजेस हैं, आप अगर जैसे मी पे जाएंगे तो यहाँ पे आपके जितने भी कंपनी पेजेस हैं नीचे डिस्प्ले करते हैं। अभी ये इधर डिस्प्ले नहीं कर रहा क्योंकि मैं यहाँ पे आ गया हूँ, बट लेफ्ट हैंड साइड पे you can see कि आपके पास जितने भी कंपनी पेजेस हैं, जैसे बिज ग्रो मीडिया, Tryootech, तो इस टाइप के पेजेस आप बना सकते हैं, जैसे फेसबुक पे पेजेस बनते हैं। ये बन जाने के बाद ही आप ऐड रन कर पाएंगे। ठीक है, क्योंकि LinkedIn फेसबुक की कॉपी करता है कहीं ना कहीं, तो कुछ फीचर्स भी वैसे ही रखे हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए आपने अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे हमारा अकाउंट एक्टिव है, रनिंग स्टेट में है, अभी तक कोई पेनाल्टी नहीं लगी है। लेकिन ये जो हमें मैसेज आ रहा है ये एड ब्लॉकर की वजह से आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे फंक्शनैलिटी हमें अगर आप एड ब्लॉकर यूज़ कर रहे हैं तो वो मिस हो जाती है। तो हमने यहाँ पे एड ब्लॉकर को ऑफ कर दिया फॉर दिस पर्टिकुलर पेज और एडवर्टीजमेंट के लिए। ठीक है, क्योंकि एड ब्लॉकर ऐड को ही ब्लॉक कर देता है, एडी ऐड करके जो भी लिखा होगा। नाउ यू कैन सी थोड़ा सा रेड मैसेज नहीं है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले अगर आपको लीड जनरेशन ऐड करना है, अब हमारे केस में क्या है कि हमको लीड जनरेट करनी है वेबसाइट डेवलपमेंट के लिए और हमको चाहिए कि ये फॉर्म कोई फिलअप करे और हमें जो क्वेरी डाले तो वो हमारे आ, हमने इसको गेट रिस्पॉन्स के साथ ऐड कर दिया है, वहाँ पे हमें कोई क्वेरी ऑटोमेटिकली आ जाए। लैंडिंग पेज रेडी है और फॉर्म रेडी है। अब हमारे पास हमारा ऐड कैंपेन है, ऐड चलाना है, लोगों तक अपनी ऐड को पहुंचाना है और रिजल्ट ड्राइव करना है। ठीक है, सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पे क्रिएट कैंपेन पे आप क्लिक कर दीजिए। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप इस वीडियो को कंप्लीटली देखिए ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग लग जाए और आप यहाँ से ज़्यादा बेनिफिट निकाल सकें। ठीक है, आप इस कैंपेन का कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैं यहाँ पे देता हूँ लीड जेन वेब डेवलपमेंट। ठीक है, मैंने इसको शॉर्ट फॉर्म में ही लिख दिया ऐसे ही, लीड जनरेशन वेब डेवलपमेंट। आप जिस कंट्री में भी आप एक नेमिंग कन्वेंशन होता है उस हिसाब से आप इसका नाम भी लिख सकते हैं।
अब यहाँ पे आपको किस टाइप का कैंपेन चलाना है, अब आप किस लाइक कौन से ग्रुप को टारगेट करना चाहते हैं, कैंपेन का ग्रुप क्या है, कुछ डिफ़ॉल्ट कैंपेन ग्रुप है, नहीं, यूज़ अ डिफरेंट ग्रुप या फिर क्रिएट अ न्यू ग्रुप आप कर सकते हो। तो जब आप यहाँ पे नया ग्रुप क्रिएट करेंगे तो इसमें क्या होता है कि बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं जो आप इसको कर सकते हो। और अगर आपको चाहिए तो आप जो डिफ़ॉल्ट कैंपेन है जो आपने लाइक अब कभी पहले ऐड चलाई होगी तो आप उस कैंपेन के साथ भी जा सकते हैं, राइट। अगर आपको चाहिए कि आपको डिफरेंट उसके बजट, उसकी स्टार्ट डेट, उसकी एंड डेट आपको करना है तो वो आप यहाँ पे बना सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे एक न्यू ग्रुप बनाता हूँ आप सभी के लिए। तो मैं इसको नाम भी दे देता हूँ लीड जेन, ठीक है, सिर्फ लीड जेन दे दिया। स्टेटस इसका आपको कैसे रखना है, ड्राफ्ट में रखना है, एक्टिव रखना है, मुझे एक्टिव रखना है। और आपको ऐड को कंटिन्यूसली रन करना है या फिर आप चाहते हैं कि भाई एक डेट के बाद ये जो ऐड है हमारी वो बंद हो जाए, ठीक है, तो एंड डेट भी आप देना चाहें, जो भी देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं। बट अभी के लिए मैं चाहता हूँ कि मेरी ऐड कंटिन्यूसली चलती रहे और मुझे आप चाहें तो अपने बजट के हिसाब से भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि भाई एंड डेट का बजट क्या होना चाहिए, लेकिन मैं चाहूँगा कि भाई मेरी ऐड कंटिन्यूसली रन हो, बाकी जो भी रहेगा देखा जाएगा, ठीक है। मैं इसको सेव कर देता हूँ इस कैंपेन का जो मैंने ग्रुप बनाया है, और मैं चाहूँगा कि अब इसी के बेस्ड पे मतलब मैं अपनी ऐड को रन करूँ, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है कि यहाँ पे एक्टिव है हमारा लीड जनरेशन ग्रुप। अब मैं इसको नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बेसिकली आपको पूछेगा कि आपको चाहिए क्या। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव ब्रांड अवेयरनेस, आपको वेबसाइट विजिटर्स चाहिए, आपको एंगेजमेंट चाहिए, वीडियो के व्यूज़ चाहिए, जैसे कि और सभी एड प्लेटफॉर्म्स में होते हैं वही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपको वेबसाइट कन्वर्जन चाहिए, जॉब के लिए एप्लीकेशन चाहिए, क्या चाहिए? मुझे अब यहाँ पे लीड्स चाहिए भाई, LinkedIn मुझे लीड्स दो। अब यहाँ पे कुछ साइड में बोल रहा है कि I want more quality leads, तो उसके लिए आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। आप चाहें तो आप नई ऑडियंस भी बना सकते हो या फिर आप यहाँ पे सेव भी कर सकते हो। तो देखिए अब यहाँ पे आपने जैसे ही सेलेक्ट किया lead generation, तो ये आपको बोल रहा है कि ऑडियंस बनाओ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बजट कितना रहेगा, सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप अपन देखेंगे। तो सबसे पहले हम बोलते हैं कि भाई हमारी ऑडियंस क्या होनी चाहिए, तो हम यहाँ पे नई ऑडियंस बनाएंगे। तो सेव ऑडियंस अगर आपने पहले कोई सेव की होगी तो यहाँ पे मिल जाएगी। बाकी ऑडियंस अगर आपको बनानी है तो यहाँ पे आपको पहले से ही कुछ बनी बनाई ऑडियंस दे रखी है, आप चाहे तो उस पर भी क्लिक कर सकते हो। Medical doctors, new to job market, nurses, members. तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे सर्च कर रहे हो, आपको सपोज स्मॉल बिजनेस ओनर्स अगर आपको सर्च करना है तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट तो आ गया अगर आपको चाहिए, बट यहाँ पे अगर आपको चाहिए कि आपको और ऑडियंस भी देखनी है तो सी ऑल ऑडियंस पे क्लिक कर दीजिए, तो ये आपको एक नए पेज पे ले आएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑडियंस देखने को मिल जाएंगी जिसमें कि आप देख सकते हो उनका डिस्क्रिप्शन क्या है। अगर मैं यहाँ पे सर्च करूँ स्मॉल बिजनेस ओनर्स। तो यहाँ पे आप बाय डिफ़ॉल्ट जितनी ऑडियंस इनके पास है उतनी ही दिखाएंगे। तो हमको क्या चाहिए कि जो स्मॉल मीडियम बिजनेस ओनर्स हैं, क्योंकि उनके पास पैसा भी रहता है, तो हमको उनको ही एड्स दिखानी है जिन्होंने फाउंडर लिखा होगा या फिर को फाउंडर लिखा होगा या फिर बिजनेस के ओनर हैं। Linkedin भी जानता है, जैसे फेसबुक जानता है, Linkedin भी नोज कि उनके प्लेटफॉर्म पे कौन क्या करता है और कैसी ऑडियंस है। तो आपको ये सिलेक्ट करना है। देन टेम्पलेट आईडी इसकी दे रखी है माइनस ट्वेंटी सिक्स, बाकी सिलेक्ट ऑडियंस। अब ये बोल रहा है existing selection will be replaced, जो आपने करंट में सिलेक्ट किया होगा वो रिप्लेस हो जाएगा। भाई ठीक है, कोई बात नहीं, हम सिलेक्ट कर लेते हैं ऑडियंस को। तो दोस्तों हमने अपनी ऑडियंस सेलेक्ट कर ली कि हमें स्मॉल बिजनेस ओनर्स को ही ऐड दिखानी है। अब आपको कौन सी कंट्री में आपको ऐड दिखानी है, तो अभी आपको इंडिया सेलेक्ट करना है। इंडिया थोड़ी सी सस्ती होगी, इंडिया से बाहर थोड़ा सा महंगा होगा, तो मैंने यहाँ पे इंडिया ही सिलेक्ट कर ली है। बाकी आप चाहें तो यूएस, यूके, कनाडा, जो भी कंट्री में आपको चाहिए वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी your audience has their profile language set to English, Hindi, French, German अगर आपको चाहिए। इंडिया में भाई इंग्लिश बोलते हैं और हिंदी बोलते हैं, मोस्ट ऑफ द केसेस में इंग्लिश बोलते हैं। Who is your target audience, अभी हमको मिल तो गया कि भाई स्मॉल बिजनेस ओनर्स हमने ऑडियंस में बना दिया, ठीक है। उसके बाद अब इसके अंदर हम थोड़ा सा नैरो डाउन करेंगे कि कौन चाहिए। अब यहाँ पे कुछ सजेशन दे रहा है, include people who have any of the following attribute, C X O, C E O, है ना, कोई भी है। बाकी आप चाहें तो अपने हिसाब से यहाँ पे एडिट वेडिट भी कर सकते हैं। तो जैसे अगर आपको चाहिए कि फाउंडर्स चाहिए, सी ई ओ चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे आप फाउंडर्स लिख सकते हो जिनका जॉब टाइटल फाउंडर है, या फिर और भी सारी चीज़ें, को फाउंडर हो गया, तो आप इसके अंदर भी आप नैरो डाउन कर सकते हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें भी आप यहाँ से कर सकते हो। बाकी अभी हमने ज़्यादा नहीं रखा है, मतलब इतना ही रखा है जस्ट फॉर कि हमको आप कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो and also have any type of following attribute, like उनकी कंपनी साइज दो से दस होना चाहिए, ग्यारह से पचास होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अब इसमें ये भी ध्यान रखो कि आप अगर ऐसे लोगों को पिच कर रहे हो, उन लोगों के सामने ऐड जाएंगे जिनके पास ऑलरेडी वेबसाइट है, तो वो क्यों कन्वर्ट होंगे। लेकिन बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि लोग फाउंडर बन जाते हैं बट एक अच्छी वेबसाइट नहीं बना पाते, तो वो इस केस में सोचते होंगे कि भाई अगर हमें एक अच्छा वेबसाइट डेवलपर मिल जाए तो मतलब क्या कहने, हमारी वेबसाइट और अच्छी बन सकती है, राइट। तो वो उनके ऊपर है क्योंकि डिसीजन मेकिंग उन्हीं की होती है, तो दैट्स वाई आप उनको भी टारगेट कर सकते हो। आप चाहें तो और नैरो डाउन कर सकते हो अगर आपको करना है कि किस और ऑडियंस को दिखाना है, ठीक है। दोस्तों ये सब करने के बाद आपको यहाँ पे एड फॉर्मेट सेलेक्ट करना है कि भाई आपको किस टाइप की ऐड दिखानी है, कि आपको करोजल इमेज दिखानी है, वीडियो ऐड दिखानी है, मैसेज ऐड, कन्वर्जन ऐड, क्या चाहिए। तो यहाँ पे सिंगल इमेज ऐड मैं दिखाना चाहता हूँ कि लोग क्लिक करें और आए। अब ये बोल रहा है कि LinkedIn ऑडियंस नेटवर्क अगर आपको चाहिए तो आप इसको भी इनेबल कर सकते हैं, बट अभी हमारे केस में हम इस पर प्लेसमेंट नहीं करेंगे। मेरे ख्याल से ये भी कुछ नया लेके आ रहे हैं, LinkedIn ऑडियंस नेटवर्क, जैसे फेसबुक का ऑडियंस नेटवर्क है।
है ना। अब यहाँ पे बजट आपको क्या सेलेक्ट करना है, डेली आपका क्या बजट रहेगा। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहो कि भाई मेरा डेली बजट 500 होगा तो वो 500 नहीं लेता है, बाय डिफ़ॉल्ट बारह सौ पचास रुपये का एग्जैक्ट अमाउंट आपको बता दिया कि भाई इतना डेली आपका स्पेंड होगा। तो अब इस केस में अगर आपको लगता है कि ये ज़्यादा है तो आप अपने कैंपेन को एंड डेट के साथ भी स्टार्ट कर सकते हो। You can test with like एक दिन की आप ऐड चला सकते हो। तो दोस्तों जब आप सेलेक्ट करोगे तो बाय डिफ़ॉल्ट एक महीने का रहता है, आप इसको कर सकते हो कि भाई जुलाई चल रहा है तो आठ से नौ, ठीक है, एंड डेट आपने डाल दिया कि भाई दो दिन के लिए मुझे ऐड चलाना है और मेरा ढाई हज़ार रुपये स्पेंड होगा और इसमें मुझे कितनी लीड्स आ सकती हैं, लेट्स सी. ठीक है, अब यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन गोल आप चाहें तो लीड्स हैं, आप अपने हिसाब से भी उसको बिड विड पे भी लगा सकते हो अगर आपको करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे दिखा रहा है कि लेफ्ट साइड में कि आपकी टारगेट ऑडियंस साइज है पाँच लाख साठ हज़ार लोग और उसमें दिखा रहा है दो दिन के लिए आपका कैंपेन चलेगा जिसमें कि तेरह सौ से ढाई हज़ार रुपये आप स्पेंड करेंगे और आपको एक से दो लीड आने के चांसेस हैं और टोटल क्लिक्स तीन से पंद्रह हो सकता है। दो लीड भी आ गई ढाई हज़ार रुपये में, तो बहुत बड़ी बात है। ठीक है, चलिए, और ये सिर्फ इस पर आप भरोसा मत करिए, ये तो दिखाने के लिए होता है और जैसे हाथी के दांत होते हैं वैसे होता है, आप इग्नोर कर सकते हो। अब दोस्तों आपको क्या करना है, सारी चीज़ें कर देने के बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए और बोल रहा है कि एक बार आपने ये सब कंफर्म कर दिया तो ये फॉर्मेट आपका चेंज नहीं होगा अगर आपने एक बार सेव कर दिया। Do you want to save, हमने बोला यस भाई सेव कर दो, कोई बात नहीं। हमारा कैंपेन सेव हो गया है। अब बारी है एड्स बनाने का। दोस्तों कैंपेन बनाने के बाद अब आपको ऐड बनानी है, तो ऐड बनाने के लिए आपको सिंपल क्या करना है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका कैंपेन बना, उसके बाद आपको न्यू पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको क्रिएट न्यू ऐड का ऑप्शन आता है। जैसे आप यहाँ पे क्रिएट न्यू ऐड पे क्लिक करेंगे तो ये आपको ऐड बनाने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे इस टाइप से आपके पास फॉर्म हो जाएगा, साइड में आपका ऐड का प्रीव्यू दिखाएगा। तो आप अपनी ऐड का नाम दे सकते हो, कुछ भी आपको देना है। मैं यहाँ पे ऐड वन दे देता हूँ, ऐड वन करके मैंने नाम दे दिया। अब आप यहाँ पे एक इंट्रोडक्टरी ट्रैक्स डाल सकते हो कि आपको किस तरीके का दिखाना है। तो मैंने यहाँ पे एक पहले ही ऐड बनाई थी, वो आपको दिखाता हूँ। इस टाइप से ऐड दिखेगी। तो ये कुछ आपको उठाना है इसको, मतलब मैं ये लिख सकता हूँ get affordable and dynamic website for your business, click the below link to get quote. ठीक है, डेस्टिनेशन यूआरएल आपको कहाँ रिडायरेक्ट करना है आपके ऐड पे क्लिक करने के बाद, तो उसको हम रिडायरेक्ट करेंगे हमारा ये वाला सर्विसेज वाला जो पेज है यहाँ पे, तो ये पेज आपको डाल देना है। सिंपल यूआरएल आपको पेस्ट कर देना है जो भी आपने लैंडिंग पेज बनाया है। इमेज इमेज मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है, तो आप ये देख सकते हो। वेब डेवलपमेंट आप गूगल से भी सर्च कर सकते हो वेब डेवलपमेंट वाली ऐसी इमेज। तो इस तरीके की हमारी ऐड दिखेगी। कहने का मतलब ये मैंने एक टेस्ट ऐड बनाई थी। देन आपको यहाँ पे क्या करना है, अपलोड पे क्लिक करना है। जैसे आप अपलोड पे क्लिक करेंगे तो आपको अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। तो आप कोई भी इमेज जो भी आपको लगे वेब डेवलपमेंट से रिलेटेड, आप उस पर डबल क्लिक करेंगे, वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी।
देन हेडलाइन आप दे सकते हैं वही सिंपल जो आपने ऊपर दिया हुआ है फॉर योर बिजनेस करके, get affordable and dynamic and static website for your business. आपको डिस्क्रिप्शन देना है तो डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी लिख सकते हो, जैसे we develop we develop more beautiful websites for your business that get conversions. आप ऐसे कुछ भी लिख सकते हो जो आपको लिखना है। और उसके बाद फिर आता है फॉर्म भरने की, मतलब आप फॉर्म ऐड कर सकते हो अपने इसके साथ। तो आपको कॉल टू एक्शन लगाना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है गेट कोट। अब ये साइड में आपको दिखेगा कि भाई आपकी ऐड किस तरीके से दिखती है डेस्कटॉप पे, मोबाइल पे, राइट। अब आप यहाँ पे फॉर्म अब like see you can see यहाँ पे इस तरीके से आपकी ऐड दिखेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो साइड में आपके फॉर्म इस तरीके से बंदा भर सकता है, लीड जनरेशन फॉर्म जैसे फेसबुक पे होता है। सिंपल आप यहाँ पे अपना लीड जनरेशन फॉर्म मैंने पहले से बना रखा है, लेकिन अगर आपको बनाना है तो क्रिएट न्यू कर सकते हो। मैं वेब डेवलपमेंट फॉर्म पे मतलब आप आ, कर दिए जिसमें कि नेम, एड्रेस, फ़ोन नंबर, ये मतलब ईमेल एड्रेस, नॉट उसके घर का एड्रेस चाहिए, तो यही सिर्फ सिंपल चाहिए। आप यहाँ पे क्रिएट न्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप क्या क्या उससे हेडलाइन दे सकते हो। तो यहाँ पे आप हेडलाइन दे सकते हो वेबसाइट डेवलपमेंट, मैं दिखा देता हूँ, ये मैं उनके लिए कर रहा हूँ जिनको नहीं आता है, ठीक है। वेबसाइट डेवलपमेंट आपने डाल दिया हेडलाइन, और देन उसके बाद आप ऑफर डिटेल कुछ भी डाल सकते हो। पॉलिसी यूआरएल मैंने पहले से डाल रखा है। देन आप चाहो तो पॉलिसी प्राइवेसी टेक्स्ट कुछ भी डाल सकते हो। मैं इसको साइड करूँ। देन यहाँ पे आप अपना lead detail and custom questions अगर आपको चाहिए कुछ पूछना है, जैसे हमको first name, last name, email address चाहिए, और उसके बाद आपको फ़ोन नंबर यहाँ पे आप डाल दो। वो बहुत ज़रूरी है कि बंदा फ़ोन नंबर डाले so that you can call him. Last name बेशक आप हटा सकते हो, तो ये आपको डालना है। कस्टम कुछ क्वेश्चंस आप पूछना चाहो कि किस टाइप की वेबसाइट आपको चाहिए तो वो आप ऐड कर सकते हो। कंफर्मेशन पे अगला बंदा कंफर्मेशन पे क्या मैसेज जाएगा तो आप ये लिख सकते हो थैंक यू. फिर यहाँ नीचे आप रिगार्ड्स डाल सकते हो, आपकी कंपनी का नाम, थोड़ा सा उसको आइडिया रहेगा, रिगार्ड्स Tryootech, Tryootech ब्रैकेट में आप डाल सकते हो बिज ग्रो मीडिया, जो भी आपकी कंपनी का नाम है अपन ने डाल दिया, ताकि उसको दोनों लगे कि लिजिट है। अगर ये वहाँ पे भी जा रहा है तो आप उसको कहाँ रिडायरेक्ट करना चाहते हो फॉर्म फिलअप करने के बाद। अगेन मैं चाहता हूँ कि भाई यहाँ पे हमारे पास डायरेक्ट व्हाट्सएप नंबर भी है तो वो हमें यहीं पे कांटेक्ट करे। तो यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया और विजिट कंपनी वेबसाइट पे क्लिक कर सकते हो और हिडन फीचर कुछ भी आपको चाहिए तो आप लगा सकते हो। देन उसके बाद क्रिएट पे क्लिक करिए।
तो अभी आपकी क्या है कि ऐड वो सेव हो रही है, तो ऐड जैसे ही आपकी सेव हो जाएगी तो वो यहाँ पे डिस्प्ले करने लग जाएगी कि आपकी ऐड किस तरीके से यहाँ पे दिख रही है। अब आपने ये देख लेना है कि आपकी ऐड कैसी दिख रही है। अगर सब बेटर है, बढ़िया है, नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे साइड में आपको रिजल्ट दे दिया है कि भाई कितने दिन की ऐड चलेगी, क्या टारगेटिंग है, क्या सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपका कैंपेन सबमिट हो गया है, मतलब ये आपके लिए रिव्यू के लिए आएगा, उसके बाद सबमिट हो जाएगा। अब रिव्यू कर लीजिए कि सारी चीज़ें परफेक्ट हैं, आपने जो जो डिटेल डाली है वो सही है। देन उसके बाद लॉन्च कैंपेन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप लॉन्च कैंपेन पे क्लिक कर देंगे, ग्रेट जॉब, और 24 टू 48 आवर्स में आपकी ऐड या तो अप्रूव हो जाएगी या तो रिजेक्ट हो जाएगी। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, गो टू अकाउंट ओवरव्यू। अब मैं आपको बता दूं, ये दो ये जो आपको बोलते हैं 24 टू 48 आवर्स, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत जल्दी आपका कैंपेन अप्रूव हो जाता है। देखिए मैंने इससे पहले एक टेस्ट ऐड बनाई थी जो आप देख सकते हैं, जिसमें कि एक सौ साठ रुपये, मैंने अभी इसको पॉज कर दिया है, एक सौ साठ रुपये स्पेंड हो गए हैं, दो सौ सत्ताईस इंप्रेशन भी पड़े हैं और सात सौ पाँच रुपये का सी पी एम है। ऑफकोर्स आपको पता है कि lead generation एड काफ़ी एक्सपेंसिव होती हैं, तो ये थोड़ा सा आप देख सकते हो यहाँ पे अपनी एड्स। और इसी तरीके से आप सब भी LinkedIn के लिए एड्स बना सकते हो और बहुत अच्छे मैसिव लीड जनरेट कर सकते हो अपने बिजनेस के लिए और अच्छा रिजल्ट्स ड्राइव कर सकते हो। तो आई होप गाइस वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो में आपने कुछ सीखा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। कुछ भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी आपको नहीं समझ में आ रहा है तो just get in touch with me. Simple आप कमेंट कर दीजिए नीचे वीडियो के, तो मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और Uh, कोई भी इशू रहता है just get in touch with me. और फ्रेंड्स अगर आप सब नए मेहमान हैं, पहली बार चैनल पे आए हैं, तो आप सब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, नीचे जो रेड कलर का बटन है उस पर क्लिक करके, और हमारी वेबसाइट tryootech डॉट कॉम है उस पर भी आप विजिट कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, ये कॉलिंग नंबर नहीं है। सिर्फ अगर आपकी कोई क्वेरी है, आप पूछना चाहते हैं कुछ भी, और तो आप यहाँ पे सिंपल व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। अगर आप सिर्फ फालतू की क्वेरीज करेंगे तो मैं आपको ब्लॉक कर दूंगा, तो इसलिए इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं जो कि पब्लिक के लिए ओपन है। तो गाइस चलिए फिर मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने और सभी रिलेटेड वीडियोज़ के भी लिंक दे दिए हैं, आप जाके उनको भी देखिए। बहुत सारी और वीडियोज़ लाइक आपको डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे ऐड कैसे चलानी है उससे रिलेटेड भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं। इंटरव्यू सीरीज़ है, काफ़ी अच्छी वीडियोज़ हैं, आप जाके उनको भी देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और आप सब मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलें। चलिए फिर मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, दिल्ली रहिए, गाजियाबाद रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। Take care, good bye.